Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, NCERT क्लास सिक्स की जो मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स की जो बुक चल रही है उसमें हम लोगों के पांच चैप्टर पूरे हो गए। आज की वीडियो में हम लोग सिक्स्थ चैप्टर को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी सिक्स क्लास की चल रही है तो थोड़ा ईजी पड़ रहा है। जैसे सेवन्थ ईयर नाइन्थ में पहुँचेंगे धीमे धीमे करके तो चीज़ें आप आपको समझ में अच्छे से आएंगी, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए इसमें पूर्णांक है, इसमें काफ़ी कम चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, तो उन्हीं चीज़ों को सिर्फ देखेंगे जो हल्की जिसके बारे में बताया जा सकता है कुछ। अब देखिए पूर्णांक क्या होता है। देखिए सबसे पहले इन्होंने लिखा है, सबसे पहले ज्ञात की गई संख्या है प्राकृतिक संख्या है। प्राकृतिक संख्या देखिए अभी तक जो हम लोगों ने चैप्टर पढ़ा है उसमें प्राकृतिक संख्या आपको बता चुका हूँ, एक से स्टार्ट होती है, ठीक है। एक दो तीन चार और डैश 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 चार पाँच छः सात आठ, मतलब अनंत तक जाती हैं। यदि हम प्राकृतिक संख्याओं के संग्रह में शून्य को भी सम्मिलित कर दें, जैसे प्राकृतिक संख्या जो होती है वो एक से अनंत तक होती हैं, एक से, लेकिन अगर उनमें शून्य को भी सम्मिलित कर देते हैं, शून्य मतलब शून्य भी आगे लगा देते हैं, तो क्या कहलाती हैं, तो ये नया संग्रह जो प्राप्त होता है इनको कहते हैं पूर्ण संख्या, इनको कहते हैं पूर्ण संख्या। इस प्रकार जीरो एक दो तीन चार डॉट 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 अनंत तक ये पूर्ण संख्या हो जाती हैं, ठीक है। अब हमें ज्ञात हो गया है कि ऋणा कि ऋणात्मक संख्या जैसे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, जो निगेटिव नंबर्स हैं भी होते हैं। यदि हम पूर्ण संख्याओं और इन ऋणात्मक संख्याओं को मिला लें तो हमें संख्याओं का एक संग्रह प्राप्त होता है जो एक दो तीन चार से लेके और माइनस एक दो तीन चार ये हैं, ठीक। संख्याओं के इस संग्रह को पूर्णांक का संग्रह कहते हैं, इन्हीं को क्या कहते हैं, पूर्णांक। और जो प्लस में होते हैं उन्हें धनात्मक पूर्णांक कहते हैं, जो माइनस में होते हैं वो ऋणात्मक पूर्णांक कहलाते हैं, ठीक है। प्राकृतिक संख्याएं एक एक से स्टार्ट होती हैं और अनंत तक जाती हैं, ठीक है। और जो पूर्ण संख्याएं होती हैं उनको वो जीरो से स्टार्ट होती हैं, अनंत तक जाती हैं। लेकिन पूर्णांक क्या होते हैं, पूर्णांक ये होते हैं जो माइनस में भी हो सकते हैं और धनात्मक भी हो सकते हैं, ठीक है। इन चीज़ों को समझिएगा। अब देखते हैं, अब देखिए संख्या रेखा पर पूर्णांकों का निरूपण जैसे यहाँ पे किया गया है। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, जो जीरो होता है, ठीक है, जीरो होता है, ठीक, जीरो से जब दाहिनी तरफ बढ़ेंगे, इधर की तरफ बढ़ेंगे तो संख्या बढ़ती जाएगी। मतलब एक से बड़ा दो, दो से बड़ा तीन, तीन से बड़ा चार, चार से बड़ा पाँच, पाँच से बड़ा छः, छः से बड़ा सात, आठ, नौ, दस, ऐसे जितना दाहिनी तरफ इधर को बढ़ेंगे उतनी बड़ी संख्या बढ़ती चली जाएगी। और जीरो से जब बाईं तरफ को चलेंगे इधर को, तब संख्या घटती जाएगी। मतलब जीरो से छोटा है माइनस एक और माइनस एक से छोटा है माइनस दो, माइनस दो से छोटा माइनस तीन। मतलब अगर कोई पूछे माइनस पंद्रह और माइनस अठारह में से छोटा कौन है, सॉरी माइनस अठारह में से, ठीक, अठारह मान लीजिए यहाँ पे अठारह है, ठीक, माइनस अठारह और माइनस पंद्रह में से छोटा कौन सा है, तो छोटी संख्या जो होगी वो होगी माइनस अठारह। जितनी बड़ी होगी और माइनस लगा होगा वो उतनी ही छोटी संख्या होगी, ठीक है।
ये उस हिसाब से बता रहा हूँ कि जैसे जो लोग मैथमेटिक्स से बिल्कुल भी नहीं है, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पर आपको ये चिन्ह लगाने हैं, ठीक है, जो संख्या बड़ी होती है उसी उसी की तरफ यह मुंह खुला रहता है, ठीक। अब देखिए जीरो और माइनस आठ में कौन सी संख्या बड़ी है, तो बड़ी कौन सी है, जीरो बड़ी होगी इसमें, जीरो, ठीक, जीरो बड़ी होगी, ठीक। माइनस एक और माइनस पंद्रह में कौन सी बड़ी है, बड़ी संख्या है माइनस एक, जितनी बड़ी होगी माइनस में उतनी ही वो छोटी कहलाएगी, ठीक है। अब उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। इस इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, आप लोग इसको सॉल्व करके देखिएगा, जो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। जिससे देखिए अब जैसे यहाँ पे इन्होंने प्रश्नावली में दिया है निम्नलिखित के विपरीत में लिखी है, तो भार में वृद्धि है तो विपरीत में भार में कमी लिखना होगा, अस्सी मीटर पूर्व की जगह अस्सी मीटर पश्चिम लिखना होगा, ठीक है, ये इस तरीके से। अब यहाँ पे लिखा है एक हवाई जहाज भूमि से दो हज़ार मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है, तो पूर्णांकों को लगा के ऊंचाई पे उड़ रहा है तो प्लस में दो हज़ार हो जाएगा ऊंचाई, ठीक। और गहराई, गहराई माइनस में लिखी जाती है, माइनस आठ सौ मीटर। खाते में अकाउंट में जमा करते हैं तो प्लस दो सौ लिखा जाता है, और जब निकाल लेते हैं खाते से सात सौ निकालना मतलब सात सौ निकाल लिए गए, माइनस में हो जाएगा, ठीक। तो इसी तरीके से ये समझाया गया है। ये चैप्टर वैसे ओवरऑल बहुत काफ़ी, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है। इसमें लिखा है तो माइनस तेरह पर पहुंचने के लिए हमें किस दिशा में चलना चाहिए, तो बाईं तरफ चलना चाहिए क्योंकि जीरो है, ठीक, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, ऐसे करके माइनस तेरह इधर आएगा, तो बाईं तरफ हमें चलना चाहिए, ठीक है। आठ से माइनस आठ यहाँ पे आ जाएगा, मान लो माइनस आठ, फिर माइनस नौ, फिर माइनस दस, तो बाईं तरफ हमें चलना पड़ेगा, ठीक। और माइनस छः है और एक की तरफ एक माइन जो बड़ी संख्या होती है वो दाहिनी तरफ होती है, तो माइनस एक माइनस छः से बड़ा होगा, ठीक है, तो माइनस एक के लिए हमें दाहिनी तरफ चलना पड़ेगा, ठीक। अब पूर्णांकों का योग यहाँ पर देखिए, योग जो है इसी में आप लोग समझ लीजिए। अब जैसे ये लिखा है पूर्णांकों का योग, योग। अब जब देखिए दोनों संख्या माइनस में हो और बीच में प्लस लगा हो, ठीक, तो क्या होगा, तब जोड़ने पे क्या होगा, चिन्ह आपका माइनस ही रहेगा, लेकिन संख्याएं आपस में जुड़ जाएंगी क्योंकि दोनों माइनस में, तो जोड़ दोनों जोड़ के माइनस का तेईस हो जाएगा, ठीक। हमेशा ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब देखिए सब में अगर प्लस लगा है तो ये तो प्लस में ही चौदह आएगा, ठीक, नीचे भी यहाँ पर तिरसठ प्लस का ही रहेगा, ये माइनस में रहेंगे लेकिन दोनों जुड़ जाएंगे, ठीक है, ये कितना सत्तावन हो जाएगा माइनस का। इस तरीके से यहाँ पे समझिएगा। अब देखिए इसको सॉल्व करके देखिएगा, कोई आपको ना समझ में आए तो आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक। अब देखिए योज्य प्रतिलोम क्या कहलाता है, जैसे तीन का योज्य प्रतिलोम माइनस तीन होता है, चार माइनस चार का योज्य प्रतिलोम प्लस चार होगा, मतलब ऐसी संख्या जिसको जोड़ने पर जीरो आ जाए, ठीक, तो वो क्या हो जाएगी, योज्य प्रतिलोम, ठीक है। सौ का क्या हो जाएगा, माइनस सौ हो जाएगा, योज्य मतलब योग का, ठीक है।
आप सीधे चलते हैं यहाँ नीचे। देखिए चैप्टर जो है वो आप लोग खुद ही सॉल्व कर लीजिएगा। अब यहाँ पे दो, यही दो चीज़ें और देख लेते हैं। जब दो धनात्मक संख्याओं को जोड़ा जाता है तो हमें एक धनात्मक पूर्णांक मिलता है। जैसे देखिए दोनों प्लस में है, अभी ऊपर बताया था तो ये प्लस में ही आएगा। जब दो ऋणात्मक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें एक ऋणात्मक पूर्णांक मिलता है, मतलब दोनों माइनस में है ना, तो माइनस की संख्या रहेगी लेकिन दोनों जुड़ जाएंगे। अब बाई चांस एक जैसे प्लस का पाँच है, अब, अब प्लस का पाँच सॉरी माइनस का आठ है, ठीक है, और प्लस का पाँच है, ठीक, तब तब कैसे सॉल्व होगा? तो देखिए जो संख्या बड़ी होती, जब एक प्लस का हो एक माइनस का हो, तो जोड़ने पर संख्याएं क्या होती है आपस में घट जाती हैं, घटाने पर तीन आएगा। अब चिन्ह कौन सा लगेगा? चिन्ह हमेशा बड़ी वाली संख्या का लगता है, तो माइनस हो जाएगा, माइनस का तीन। इस तरीके से आपको करना होगा, ठीक। तो ये भी चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, पूर्णांक में कुछ था नहीं। नेक्स्ट चैप्टर जो है वो शायद भिन्न है, वो अच्छा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें उसमें आपको मिल जाएंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।